हेलो फ्रेंड्स, मैं Bhawna शर्मा आप सभी को नमस्कार करती हूँ। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको Addition, Subtraction, Multiplication और Division के सम सॉल्व करना सिखाऊंगी। अगर आप Addition, Subtraction, Multiplication और Division सीखना चाहते हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। देखो दोस्तों, यहाँ हमारे पास 5423 एक नंबर है, इसको हम ऐड करेंगे 4254 में। दोस्तों, एडिशन हम हमेशा वंस प्लेस से स्टार्ट करते हैं, तो यहाँ हम सबसे पहले 3 को 4 में ऐड करेंगे। ऐड करने के लिए हम यहाँ 3 है तो 3 लाइन लगा लेंगे, इसके बाद 4, 4 लाइन लगाएंगे। अब इन सभी लाइनों को काउंट करेंगे, 1 2 3 4 5 6 7। तो हमारे पास 3 और 4 ऐड करके कितना आया, 7। इसके बाद 2 को 5 में ऐड करेंगे, 2 लाइन लगाएंगे। इसके बाद 5 लाइन लगाएंगे, 1 2 3 4 5। सभी लाइनों को काउंट करेंगे, 1 2 3 4 5 6 7। तो 5 को 2 में ऐड करके हमारे पास 7। इसके बाद 4 को 2 में ऐड करेंगे, यहाँ 4 लाइनें लगाएंगे, 1 2 3 4, 2 लाइनें लगाएंगे, 1 2, काउंट करेंगे, 1 2 3 4 5 6। तो 4 को 2 में ऐड करने के बाद हमें क्या मिला, 6। इसके बाद हम 5 को 4 में ऐड करेंगे, इसके लिए 5 लाइनें लगाएंगे, 1 2 3 4 5, और फिर 4 लाइन लगाएंगे, 1 2 3 4। टोटल सभी लाइनों को काउंट करेंगे, 1 2 3 4 5 6 7 8 9। तो 5 को 4 में ऐड करने के बाद 9। तो दोस्तों 5423 को अगर हम 4254 में ऐड करते हैं तो हमें 9677 प्राप्त हुआ। तो दोस्तों इस तरीके से हमने ऐड करना सीखा। अब हम सब्ट्रैक्ट करना सीखेंगे। देखो हमारे पास नंबर है 8657 और हम इसमें से सब्ट्रैक्ट करेंगे 3523 को। दोस्तों सब्ट्रैक्शन हम वंस प्लेस से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम 7 में से 3 को सब्ट्रैक्ट करेंगे, इसके लिए 7 लाइन लगाएंगे, 1 2 3 4 5 6 7, और फिर इसमें से 3 लाइन कट कर देंगे।
वन, टू, थ्री। अब बची हुई लाइनों को काउंट करेंगे। वन, टू, थ्री, फोर। तो सेवन में से थ्री सब्ट्रैक्ट करने के बाद हमें क्या प्राप्त हुआ? फोर। ऐसे ही हम फाइव में से टू को सब्ट्रैक्ट करेंगे। फाइव लाइनें लगाएंगे। वन, टू, थ्री, फोर, फाइव। इसमें से टू लाइन कट कर देंगे तो वन, टू, थ्री। तो फाइव में से टू सब्ट्रैक्ट करने के बाद हमें थ्री मिला। इसके बाद ऐसे ही सिक्स लाइन लगाएंगे। One, two, three, four, five, six. इसमें से फाइव लाइनें कट करेंगे। One, two, three, four, five. तो हमारे पास वन बचा। ऐसे ही हम एट लाइन लगाएंगे। One, two, three, four, five, six, seven, eight. इसमें से थ्री लाइनें कट कर देंगे। वन, टू, थ्री। काउंट करेंगे। One, two, three, four, five. तो इसमें एट में से थ्री सब्ट्रैक्ट करेंगे तो फाइव मिलेगा। तो दोस्तों eight thousand six hundred fifty seven में से अगर हम three thousand five hundred twenty three subtract करेंगे तो हमारे पास five thousand one hundred thirty four बचेगा। तो दोस्तों इस प्रकार हम सब्ट्रैक्ट करते हैं। अब हम मल्टीप्लाई करना सीखेंगे। यहाँ हमारे पास नंबर है fifty three thousand two hundred fourteen और इसको हम टू से सब्ट्रैक्ट, टू से मल्टीप्लाई करेंगे। तो दोस्तों इस नंबर को टू से मल्टीप्लाई करने के लिए हमें टू की टेबल आनी चाहिए। तो हम सबसे पहले यहाँ टू की टेबल लिख लेते हैं। टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट, टू फाइव जा टेन, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू सेवन जा फोर्टीन, टू एट जा सिक्सटीन, टू नाइन जा टू एट जा सिक्सटीन, टू नाइन जा एटीन, टू टेन जा ट्वेंटी। अब, अब हमारे पास टू फोर जा एट, टू फोर जा कितने होते हैं? एट। तो यहाँ हम क्या लिखेंगे? एट। टू की टेबल फोर तक काउंट करेंगे, टू फोर जा एट। इसके बाद टू की टेबल वन तक काउंट करेंगे, टू वन जा टू। इसके बाद टू की टेबल टू तक काउंट करेंगे, टू टू जा फोर। इसके बाद टू की टेबल थ्री तक काउंट करेंगे, टू थ्री जा सिक्स। इसके बाद टू की टेबल फाइव तक रीड करेंगे, टू फाइव जा टेन। तो दोस्तों इस प्रकार हमने मल्टीप्लाई करना सीखा। इसके बाद हम डिवाइड करना सीखेंगे। यहाँ हमारे पास seven hundred seven thousand five hundred sixty nine एक नंबर है, इसको हम थ्री से डिवाइड करना सीखेंगे। इसके लिए हमें पहले थ्री की टेबल आनी चाहिए, तो हम थ्री की टेबल यहाँ लिखेंगे। थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री सिक्स जा एटीन, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, थ्री टेन जा थर्टी। अब हम थ्री की टेबल रीड करेंगे। देखो दोस्तों, यहाँ हमारे पास सबसे पहले सेवन है, तो हम थ्री की टेबल रीड करेंगे और ये देखेंगे कि या तो थ्री की टेबल में सेवन होना चाहिए या इससे छोटा। थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, नाइन सेवन से ज़्यादा हो जाएगा तो हम एक कम लेंगे। तो यहाँ हमारे पास सिक्स है, तो थ्री टू जा सिक्स। अब सेवन में से सिक्स सब्ट्रैक्ट करेंगे, तो सेवन में से सिक्स सब्ट्रैक्ट करने के बाद हमें वन मिलेगा, ऊपर से फाइव लेंगे, ये हमारे पास फिफ्टीन हो जाएगा। अब थ्री की टेबल में फिफ्टीन हमारे पास फाइव जा पर आता है, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, तो यहाँ थ्री फाइव जा फिफ्टीन सब्ट्रैक्ट करने के बाद हमारे पास जीरो, ऊपर से हम सिक्स लेंगे। सिक्स थ्री की टेबल में हमारे पास टू जा पर आता है, तो यहाँ थ्री टू जा सिक्स सब्ट्रैक्ट करने के बाद जीरो, ऊपर से नाइन उतारेंगे। थ्री थ्री जा हमारे पास नाइन होते हैं, तो यहाँ फिर थ्री लिखेंगे, थ्री थ्री जा नाइन सब्ट्रैक्ट करने के बाद फिर जीरो। तो दोस्तों हमने देखा कि seven thousand five hundred sixty nine को अगर थ्री से डिवाइड करते हैं तो हमारे पास two thousand five hundred twenty three मिला और रिमाइंडर जीरो। तो दोस्तों आज हमने Addition, Subtraction, Multiplication और डिवीजन सॉल्व करना सीखा। Thank you.